स्वागत है आपका wifi knowledge Hub में। आज हम जनरल साइंस सीरीज थ्री लाए हैं। इसमें ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जी हाँ दोस्तों, ये ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, यानी दोनों ही भाषाओं में ये क्वेश्चन है, यानी हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम कोई भी मीडियम के बच्चे हैं उनको कोई इसमें कठिनाई नहीं होगी। इसमें क्वेश्चन के साथ आपको सॉल्यूशन भी बताया जाएगा और प्लस उससे रिलेटेड क्वेश्चन से रिलेटेड फैक्ट्स भी बताए जाएंगे। ओनली यूनिक क्वेश्चंस, इसका मतलब ये है कि इस सीरीज में केवल अलग तरीके के क्वेश्चन को इंक्लूड किया गया है। अलग तरीके का मतलब कि ऐसे जितने भी क्वेश्चन जिनके कंपटीशन एग्जाम में आने के ज़्यादा चांसेज हैं, या कह लीजिए कि हूबहू ये क्वेश्चन आने के बहुत ही ज़्यादा चांसेज हैं कंपटीशन एग्जाम में, और वो सभी क्वेश्चन को इसमें इंक्लूड किया गया है। इसीलिए केवल इसमें ट्वेंटी क्वेश्चन लिया गया है, ज़्यादा क्वेश्चन को ना रखते हुए केवल ट्वेंटी क्वेश्चन लिया गया है और ये ट्वेंटी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अगर आप इस सीरीज के ट्वेंटी में से अगर आप टेन क्वेश्चन को भी आप अटेम्प्ट कर लेते हैं, सही जवाब अगर जानते हैं, तो ये मान के चलिए कि आप बहुत ही बुद्धिमान हैं। तो ज़्यादा देर ना करते हुए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप इस चैनल पर नए हों तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि इस चैनल से जुड़ी कोई भी ऐसे इंपॉर्टेंट साइंस सीरीज आए तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। ये रहा आपका पहला क्वेश्चन, सिडेराइट किसका अयस्क है? सिडेराइट इज ओर ऑफ। चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं और इसमें आपको सही जवाब ढूंढने हैं, तो वो हम बता देते हैं। इसका सही जवाब होगा बी, सिडेराइट आयरन का अयस्क होता है। अब ये थोड़ा जान लेते हैं कि सिडेराइट होता क्या है। सिडेराइट का केमिकल फॉर्मूला F E C O three होता है। यह आयरन का कीमती अयस्क है क्योंकि इसमें 48% आयरन पाया जाता है और इसमें सल्फर और फास्फोरस नहीं पाया जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। एवियन इन्फ्लुएंजा विषाणु को निरूपित किया जाता है। Avian influenza virus is denoted by, option आपके सामने है और इसका सही जवाब होगा D, H five N one, यानी एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस को एच फाइव एन वन से डिनोट करते हैं। अब जरा देख लीजिए एच फाइव एन वन ये वायरस होता क्या है। एच फाइव एन वन में एच और एन दो प्रोटीन है जो वायरस के सतह पर पाए जाते हैं। एच मीन्स हिमेग्लूटिनिन और एन मीन्स न्यूरेमिनाइडेज, यानी ये दो वायरस हैं जो उसके जो उसके सरफेस पे पाए जाते हैं। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
लाल रेत का रासायनिक नाम क्या है? What is the chemical name of red lead? इसका सही जवाब होगा B, triplumbic tetraoxide. Red lead होता क्या है जरा इसको जान लीजिए। इसका chemical formula P B three O four होता है। यह जहरीला होता है, इनसॉल्युबल इन वाटर, यानी वाटर में ये घुल नहीं पाता है। अम्ल में घुलनशील है, यानी सॉल्युबल इन एसिड। ये मिस्टेक हो गया, यहाँ पे वाटर आ गया, यहाँ पे एसिड होना चाहिए, यानी एसिड में क्या होता है, सॉल्युबल होता है, लेकिन वाटर में इनसॉल्युबल होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। टमाटर के लाल रंग का कारण क्या है? What is the cause of tomato in red colour? यानी जो टमाटर लाल होता है इसके रेड होने का क्या कारण है? इसका ऑप्शन नंबर थ्री यानी सी इसका ऑप्शन नंबर सही है, लाइकोपिन। लाइकोपिन के वजह से टमाटर का रंग लाल होता है। अब ये लाइकोपिन होता क्या है जरा इसको समझ लीजिए। टमाटर का Chlorophyll टूटकर लाइकोपिन में बदल जाता है, यानी फ्रेंड्स जब Chlorophyll का ब्रेकडाउन होता है, Chlorophyll ब्रेकडाउन होता है तो ये लाइकोपिन में चेंज हो जाता है, जिससे इसका कलर लाल हो जाता है। लाइकोपिन रेड पिगमेंट होता है, जैसा कि लाइकोपिन रेड पिगमेंट होता है, इसी वजह से टमाटर लाल कलर का दिखने लगता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ताप बढ़ने पर गैस की श्यानता, यानी after increasing temperature viscosity of gas will be. कहने का मतलब ये है कि ताप बढ़ने पे गैस की श्यानता पे क्या इफेक्ट होगा, तो इसका ऑप्शन होगा ए, यानी उसकी विस्कोसिटी जो होगी गैस की वो इंक्रीज करेगी। अब ये इंक्रीज क्यों करेगी इसको ज़रा देख लीजिए कि क्या फैक्ट है कि टेम्परेचर इंक्रीज करने पे जो विस्कोसिटी है वो क्यों इंक्रीज करेगी, इसको ज़रा देख लीजिए। ताप बढ़ने पर गैस के अणुओं का संवेग बढ़ जाता है, जिससे इनकी गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है, जिससे गैस के दो एडजेसेंट सरफेस के बीच फ्रिक्शन बढ़ जाता है। फ्रिक्शन बढ़ने के कारण क्या होता है, विस्कोसिटी बढ़ जाती है। गैस के दो सतहों के बीच के घर्षण को विस्कोसिटी कहते हैं। विस्कोसिटी को याद रखिए कि गैस के दो लेयर के बीच जो फ्रिक्शन होता है उसी को विस्कोसिटी कहते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। मानव शरीर के किस अंग में हड्डियों की संख्या सर्वाधिक होती है, यानी कौन सा वो ऑर्गन होता है इसमें ज़्यादा मैक्सिमम हड्डियां पाई जाती हैं? इसका ऑप्शन डी सही है, फिंगर्स, क्योंकि फिंगर्स में फिंगर कई स्टेप में होती है, यानी एक फिंगर को आप देखें तो हर एक फिंगर में तीन तीन छोटी हड्डियां होती हैं, और इस तरीके से हम लोग की पूरी फिंगर मिला लिया जाए तो हाथ में, पूरे हाथ में टेन फिंगर होती हैं और टेन फिंगर पैर में होती हैं, और इन सब की हड्डियों को मिलाएं तो ये हड्डियाँ आपकी जो बैकबोन होती है उन हड्डियों से भी ज़्यादा होती हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
सूर्य की किरणों का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म करता है? Which sun's ray heats to the solar cooker? Option A correct है, इंफ्रारेड। इंफ्रारेड से क्यों कुकर गर्म होता है, जरा इसके लॉजिक को भी आप समझ लीजिए। सोलर कुकर में अवशोषित होने वाली इंफ्रारेड किरणें कम तरंग दैर्ध्य वाली होती हैं, लेकिन कुकर में ये किरणें गर्म होकर बड़ी तरंग दैर्ध्य वाली बन जाती हैं और कुकर के अंदर से बाहर एमिट नहीं हो पाती हैं, जिससे कुकर में लॉक हो जाती हैं और कुकर को गर्म कर देती हैं। यानी फ्रेंड्स, जो इंफ्रारेड होती है वो आती है तो उसका वेवलेंथ कम होता है, लेकिन कुकर में टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से उसका वेवलेंथ बढ़ जाता है और उसमें लॉक हो जाती है। और इस तरीके से सोलर कुकर का टेम्परेचर क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है और कोई भी खाना उसमें पक जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नींबू में कैंकर रोग होता है, canker diseases in lemon caused by, जिसका ऑप्शन बी करेक्ट है, बैक्टीरिया। यानी बैक्टीरिया की वजह से कैंकर रोग होता है। कैंकर रोग क्या होता है, जरा इस रोग को देख लीजिए कि यह डिसीजेज क्या करती है, नींबू पे कौन सी इफेक्ट डालती है। कैंकर रोग बैक्टीरिया के कारण होता है। ये आप नोट कर लीजिए कि कैंकर रोग नींबू में होता है और बैक्टीरिया के कारण होता है। ये बीमारी सबसे अधिक खट्टे फलों वाले पौधों जैसे नींबू, अंगूर और संतरे में होती है। इसका प्रभाव फलों एवं पत्तियों पर ज़्यादा होता है। जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं कि कैंकर रोग की वजह से ये नींबू पे किस तरीके की चीज़ें आ गई हैं। तो इस चीज़ को नोट कर लीजिए, बैक्टीरिया के कारण कैंकर रोग होता है। और ये साइट्रस जितने प्लांट्स होते हैं, यानी खट्टे फ्रूट्स देने वाले जितने प्लांट्स होते हैं, उनमें इनका अटैक ज़्यादा होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कोबाल्ट 60 उत्सर्जित करता है। कोबाल्ट 60 एमिट्स, यानी कौन से रे को उत्सर्जित करता है इसको बताना है, जिसका सही जवाब होगा C, gamma ray. Cobalt 60 gamma किरणों को उत्सर्जित करता है। कोबाल्ट 60 का उपयोग मेडिकल साइंस में कैंसर के इलाज में किया जाता है। नोट कर लीजिए, कोबाल्ट 60 का यूज मेडिकल साइंस में कैंसर के इलाज के लिए किया जाता है। यह मिलिग्नेंट सेल को मारता है। अब जरा कोबाल्ट के एटॉमिक नंबर को देख लीजिए, तो कोबाल्ट का एटॉमिक नंबर होता है 27 और, और कोबाल्ट का एटॉमिक वेट होता है 58.933। तो ये नोट कर लीजिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है। Which one have highest penetration property, यानी पेनिट्रेशन प्रॉपर्टी किसी, किसी फॉइल को पेनिट्रेट करने की प्रॉपर्टी कौन से रे की ज़्यादा होती है, जिसका सही जवाब होगा सी, गामा रे। यानी गामा किरणों की पेनिट्रेशन कैपेसिटी ज़्यादा होती है। ये पेनिट्रेशन कैपेसिटी क्यों ज़्यादा होती है, जरा इसको आप समझ लीजिए। गामा रे में कोई चार्ज नहीं होने के कारण इनकी गतिज ऊर्जा बहुत ज़्यादा होती है, जिससे इनकी पेनिट्रेशन क्षमता में सबसे अधिक होती है। यानी इनकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होने की वजह से इनकी पेनिट्रेशन जो कैपेसिटी होती है वो भी ज़्यादा होती है। गामा रे का प्रयोग चिकित्सा में प्रयोग होने वाले यंत्रों के साफ सफाई एवं भोजन में मिले सूक्ष्म जीवों को मारने में किया जाता है। यानी ये भी कई बार कंपटीशन में ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि सूक्ष्म जीवों को भोजन में मारने के लिए कौन से रे का प्रयोग किया जाता है, तो आप नोट कर लीजिए कि गामा रे का प्रयोग किया जाता है। आप feagure में देख भी सकते हैं कि किस तरीके से इनकी पेनिट्रेशन प्रॉपर्टी को feagure के डायग्राम के माध्यम से समझाया गया है। एक क्वेश्चन इसमें यह भी बन जाता है कि कभी-कभी इनके पेनिट्रेशन के ऑर्डर को इंक्रीज या डिक्रीज फॉर्मेट में रखना होता है। तो इसको जरा सा आप देख लीजिए कि अल्फा जो रे होती है उसकी पेनिट्रेशन प्रॉपर्टी सबसे कम होती है, बीटा की पेनिट्रेशन प्रॉपर्टी अल्फा से ज़्यादा होती है और गामा रे की पेनिट्रेशन प्रॉपर्टी अल्फा और बीटा दोनों से ही ज़्यादा होती है। तो ये चीज़ अपने माइंड में क्लिक कर लीजिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। खाना बनाने का बर्तन होना चाहिए, कुकिंग यूटेंसिल शुड बी, यानी खाना बनाने वाला बर्तन किस तरीके की प्रॉपर्टी वाला होना चाहिए। इसका सही जवाब है डी, निम्न विशिष्ट उष्मा तथा उच्च चालकता, यानी low specific heat and high conductivity. ये बर्तन इस प्रॉपर्टी का क्यों होना चाहिए, इसको जरा समझ लीजिए। निम्न विशिष्ट उष्मा का मतलब होता है कि ऐसा बर्तन जिसको वन सेंटीग्रेड टेम्परेचर उसका इंक्रीज करने के लिए जो उसको हीट की ज़रूरत पड़ती है उसको कहते हैं लो स्पेसिफिक हीट। यानी जितना स्पेसिफिक हीट लो रहेगा उतना ही वो यूटेंसिल अच्छा होगा। और हाई कंडक्टिविटी, हाई कंडक्टिविटी क्यों चाहिए होती है? ताकि वो बर्तन तेज़ी से गर्म हो सके और उसमें खाना तेज़ी से पक सके। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। antimony है या antimony इज, यानी antimony क्या है, ये ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा option B, antimony सब मेटल है। antimony को थोड़ा सा आप यहाँ पे देख लीजिए डायग्राम में। antimony को यहाँ पे डायग्राम में दिखाया गया है, जैसा कि आप साइड में देख सकते हैं ये antimony का क्रिस्टल है और इसको आप देख लीजिए antimony का यूज शीशे की बैटरी में शीशे की ड्यूरेबिलिटी बढ़ाने के लिए किया जाता है। ये क्वेश्चन भी बार-बार कंपटीशन में आता है कि शीशे की बैटरी में कौन से एलिमेंट का यूज किया जाता है, तो antimony का यूज किया जाता है, इसको आप नोट कर लीजिए। antimony कंपाउंड का प्रयोग अग्निरोधक कवच, पेंट, सिरेमिक, ग्लास और पॉटरी बनाने में भी किया जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। विटामिन बी ट्वेल्व में क्या पाया जाता है? विटामिन बी ट्वेल्व कंटेन्स, यानी विटामिन बी ट्वेल्व में क्या पाया जाता है, और इसका करेक्ट आंसर है A, cobalt. Vitamin B twelve में कोबाल्ट पाया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व एक न्यूट्रिएंट है जो शरीर के नर्व और ब्लड सेल को स्वस्थ रखता है। इसकी कमी से आंखों की रोशनी कम हो जाती है एवं स्किन में झुर्रियां पड़ जाती हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पर्णहरित में मुख्य धातु है, which is the main constituent of chlorophyll, जिसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, मैग्नीशियम। मैग्नीशियम क्यों होगा और मैग्नीशियम क्या होता है, जरा सा इसका रोल देख लीजिए। पर्णहरित में यानी Chlorophyll में इसका क्या रोल होता है, इसको देख लीजिए। मैग्नीशियम पौधों के लिए पावर हाउस की तरह होता है। बार बार ये क्वेश्चन आते हैं कि पावर हाउस की तरह क्या चीज़ होता है, तो मैग्नीशियम होता है जो पौधों के लिए पावर हाउस की तरह होता है। इसके बिना पौधे सन एनर्जी को कैप्चर नहीं कर सकते हैं। पत्तियों को हरा रखने के लिए मैग्नीशियम जरूरी होता है, यानी पत्तियों को हरा रखने के लिए मैग्नीशियम जरूरी होता है। मैग्नीशियम नहीं होगा तो पत्तियां हरा नहीं रह जाएंगी। जैसे हीमोग्लोबिन ब्लड को लाल रखता है, वैसे ही Chlorophyll पत्तियों को हरा रखता है। दोस्तों ये सब साइड में ये दो feagure आप देख सकते हैं, और ये feagure है Chlorophyll का और ये हीमोग्लोबिन का। अगर इनका हम स्ट्रक्चर बारीकी से देखें तो स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम है। अगर इनमें डिफरेंस क्या है तो बीच में यहाँ पे आप एफ ई होता है और यहाँ पे एम जी है, यानी Chlorophyll में एम जी पाया जाता है और हम लोग का जो ब्लड होता है उसमें एफ ई यानी आयरन पाया जाता है। तो आयरन के ब्लड, आयरन की वजह से जो ब्लड होता है वो रेड होता है और एम जी की वजह से जो पत्तियाँ होती हैं वो हरी होती हैं। तो इस चीज़ को आप लोग माइंड में क्लिक कर लीजिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? Which is the largest organ of the human? तो ऑप्शन इसका बी सही है, स्किन, यानी स्किन शरीर का सबसे बड़ा ऑर्गन माना जाता है। यूरिया में nitrogen किस रूप में होता है? Nitrogen is found in the form of dash in urea, जिसका, जिसका ऑप्शन ए करेक्ट है, एमाइड, यानी यूरिया में nitrogen एमाइड के फॉर्म में पाया जाता है।
मुर्गियों में कोराइजा रोग किसके कारण होता है? Coryza diseases in hen is caused by, जिसका सही जवाब होगा ए, बैक्टीरिया, यानी बैक्टीरिया की वजह से मुर्गियों में कोराइजा रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, merino किसकी प्रजाति है? Merino is the variety of goat, buffalo, sheep, cow, जिसका सही जवाब होगा सीप, ऑप्शन सी, यानी merino एक सीप की वैरायटी है। देखिए merino होता क्या है, merino सीप को आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। merino भेड़ों को ऊन का उत्पादन करने के लिए पाला जाता है। औसत एक भेड़ से 15 से 20 केजी ऊन प्राप्त होता है, यानी एक भेड़ से 15 से 20 किलो तक ऊन पाए जाते हैं। अब तक का हाईएस्ट रिकॉर्ड 42 केजी वूल पर सीप है, यानी अब तक की सबसे हाईएस्ट यानी ज़्यादा अमाउंट में ज़्यादा अमाउंट में ऊन देने वाली जो भेड़ थी वो ऑस्ट्रेलिया में पाई गई थी और उस भेड़ से एक बार में 42 किलो ऊन मिला था, यानी आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा ऊन इनसे मिलता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कैमरा या दूरबीन में कौन सा कांच प्रयोग होता है? Which glass is used in camera and binoculars? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बार-बार कंपटीशन में पूछे जाते हैं, तो इसको तो बहुत ध्यान से देखिए। कैमरा और दूरबीन में फ्लिंट कांच का यूज किया जाता है, यानी फ्लिंट ग्लास का यूज कैमरा या दूरबीन बनाने में किया जाता है। और फ्लिंट कांच का ही उपयोग क्यों किया जाता है इसको आप यहाँ पे थोड़ा सा समझ लीजिए। फ्लिंट ग्लास को लेंस बनाने में प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होता है। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.45 से 2 तक होता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आर्सेनिक 74 का प्रयोग होता है। Arsenic 74 is used in the treatment of, option A correct है, ट्यूमर, यानी आर्सेनिक 74 का यूज ट्यूमर के इलाज में होता है। आर्सेनिक 74 रेडियो एक्टिव होता है, इसलिए इसका उपयोग ब्रेन ट्यूमर के इलाज में किया जाता है। आर्सेनिक यानी आर्सेनिक एटॉमिक नंबर देख लीजिए तो आर्सेनिक एटॉमिक नंबर 33 होता है और इसका एटॉमिक वेट 74.922 होता है। तो दोस्तों इस साइंस सीरीज आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि wifi knowledge hub से जुड़ी ऐसी और भी इम्पोर्टेंट सीरीज की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। मिलते हैं एक अगले साइंस सीरीज में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।